अब माननीय प्रधानमंत्री जी से कुछ किसान उत्पादक संगठनों से संवाद हेतु अनुरोध करूंगा। सर्वप्रथम मैं उत्तराखंड से Jivamrit Organic Farmer Producer Company Limited नामक FPO के सदस्य किसान श्री जसवीर सिंह से को आमंत्रित करता हूं। श्री जसवीर सिंह जी।
जसबीर जी नमस्ते।
सर नमस्कार। सर नमस्कार।
नमस्कार, बैठिए, आप बैठिए।
सर सर मैं जसवीर
जसबीर जी, सबसे पहले आपको और जो भी इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़े हैं उन सबको 2022 की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके FPO के नाम में जीवामृत भी है और ऑर्गेनिक भी।
सर मैं सर आपको भी
इससे ही पता चलता है कि यह ऑर्गेनिक और नेचुरल फार्मिंग में काम करता है। आपने इस तरह की फार्मिंग का ही चयन क्यों किया?
सर सबसे पहले आपको जीवामृत कंपनी की ओर से और यहाँ समस्त अधिकारी की ओर से हार्दिक नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सर हमारे FPO में जीवामृत सर हमने स्टार्टिंग में जब हमने जैविक खेती स्टार्ट की तो हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या हुई कि अब खेती तो जैविक हमने करनी स्टार्ट कर दी, बट उसमें फर्टिलाइजर और केमिकल सब बंद करने पड़े, तो इसको कैसे हम आगे बढ़ाएं। तो हमने क्या किया सर, हमने जीवामृत घर पर ही बनाया। तो हमने देखा सर जीवामृत से जब हमने खेती में उनको फसलों में डाला तो मिट्टी की जो मिट्टी में जो जीवांश थे वो जो पहले बहुत कम थे उनकी मात्रा बढ़ी। उनकी मात्रा बढ़ने से तो लगा खेती को आगे जो है उसमें कार्बन की जो मात्रा थी उसमें खेती में वो सर बहुत पहले बहुत कम थी, तो कार्बन की मात्रा जीवांश से जीवामृत से हमारी अब आज की डेट में सर एक परसेंट एक पॉइंट पहले पॉइंट टू फोर थी, आज वन से ऊपर है। तो इसीलिए सर हमने जीवा Jivamrit ऑर्गेनिक कंपनी का नाम भी इसलिए फिर हमने सोचा कि जब हम इससे आपका ये मिट्टी को मिट्टी बना सकता है जीवामृत, तो वो अपने अपने सो जो किसान जो स्वास्थ्य है, जो उससे उत्पन्न अनाज है, जो किसान भाई जो उसको ग्रहण करेंगे, उन जो आम आदमी ग्रहण करेगा तो उनके जीवन को भी सर वो उत्पन्न अच्छा बना सकता है। तो इसीलिए हमने अपने कंपनी का नाम भी जीवामृत के नाम से ही रखा। हमने विचार किया कि हम जीवामृत से ही करेंगे।
अच्छा जसवीर जी, आप जसवीर जी, आप किस चीज की ऑर्गेनिक खेती करते हैं और कैसे करते हैं?
सर हम सर
क्या अपने उत्पादक को किसी एजेंसी से प्रमाणित भी करवाते हैं क्या?
जी सर, सर हमारी बेल्ट सबसे ज़्यादा हमारी बेल्ट में गन्ने की खेती होती है, तो हम सबसे ज़्यादा गन्ने गन्ने की ही जैविक खेती करते हैं। उसके लिए सर हमने अपनी FPO ने एक प्रोसेसिंग यूनिट भी लगाई हुई है, जिससे किसान भाई जितने भी हमारे सदस्य मेंबर हैं वो अपना प्रोड्यूस अपनी यूनिट में लेके उसको प्रोसेस करते हैं। और सर हमारी जितनी भी ये प्रोडक्ट हैं वो हमारी जो भारत सरकार और राज्य सरकार के अधिकृत एजेंसियां हैं, जैसे नाबार्ड हुआ और KVK से हमें मदद मिलती है, उसके द्वारा प्रमाणित है और हमारे जैविक उत्पाद एपीडा के थ्रू और उसोका के थ्रू प्रमाणित किए जाते हैं सर।
जसवीर जी, आपके FPO ने इन उत्पादों की बिक्री, डिस्ट्रीब्यूशन की क्या रणनीति अपनाई है?
सर, जब हमने सर हमने जब स्टार्ट किया था ये अपना जैविक उत्पाद तो हमारी कैपेसिटी सर इतनी नहीं थी, तो मात्र 10 किसानों से स्टार्ट किया था तो 10 या 15 टन की कैपेसिटी थी, तो लोकल मार्केट में सर भाव नहीं मिलता था इतना बिल्कुल भी। फिर FPO गठन के बाद हमने हमने हमारे जो जब हमने सर्टिफाई कराया तो हमारी मार्केट में जितनी भी ऑर्गेनिक सप्लायर हैं उनके साथ हमारे एग्रीमेंट हैं, एग्रीमेंट के साथ में हमारा टर्नओवर भी बढ़ा है और हमारे उत्पादों की में उसकी वो आई है सर, डिमांड बढ़ी है। और
अच्छा जसवीर जी, आप अपने FPO के लिए जैव उर्वरक की उपलब्धता ये सुनिश्चित कैसे करते हैं?
सर, हमारे जितने भी किसान भाई हैं सब गौ, गौ पालन भी करते हैं, पशुपालन भी करते हैं और हमारी खुद की FPO की गौशाला भी है, तो हम जीवामृत अपने गौशाला अपने वहीं पे बना के किसान भाइयों को डिस्ट्रीब्यूट भी करते हैं और सभी किसान भाई को ट्रेनिंग भी देते हैं जिससे वो अपने घर पे ही जैव उत्पाद बनाकर अपनी फसल में प्रयोग कर सके।
जसवीर जी, नेचुरल फार्मिंग, प्राकृतिक खेती आपका प्रयास बहुत ही अच्छा है। पिछले सात साल में हमारी कोशिश रही है कि हम प्राकृतिक खेती, नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा दे सकें। इसके लिए कई तरह की कोशिशें की जा रही हैं। इससे कई फायदे हैं। एक तो किसान की लागत कम होती है और उसकी आय बढ़ती है। वहीं मिट्टी को रासायनिक खाद और पेस्टिसाइड से मुक्ति मिलती है। आप अपने तथा संगठन के अनुभवों को ज्यादा से ज्यादा किसानों तक पहुंचाइए। आपके FPO से जुड़े सभी किसान भाई बहनों को भी मेरी तरफ से 2022 की शुभकामनाएं। बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद।